हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के क्लास में हम Dharwar super group के बारे में दोस्तों डिस्कशन करेंगे। इंडिया में दोस्तों पांच क्राटन है। पांच क्राटन क्या क्या दोस्तों? हमारा पहला तो Dharwar craton, Bastar craton, Singhbhum craton, Aravalli craton और एक दोस्तों बुंदेलखंड क्राटन। इनमें से ये जो धरवार क्राटन है दोस्तों, इकोनॉमिकली बहुत ही इंपॉर्टेंस रहता है दोस्तों। ये साउदर्न इंडिया पे आप देख सकते हैं मैप पे, साउदर्न इंडिया पे प्रेजेंट है। क्राटन जनरली एक large tectonically stable block earth crust के ऊपर रहता है दोस्तों। और हमारा जो ये धरवार क्राटन भी उसी तरह एक क्राटन है जो कि बहुत ही ज़्यादा स्टेबल पार्ट है, which is divided into two tectonic block in year 1986 by Rogers. दोस्तों इन्होंने ही 1986 में धरवार क्राटन को क्लासीफाई किए थे। दो टेक्टोनिक ब्लॉक में इस धरवार क्राटन को डिवाइड किया गया था। एक होता है हमारा वेस्टर्न धरवार क्राटन, दूसरा वाला होता है दोस्तों हमारा eastern Dharwar craton. These two cratons divided by Chitradurga shear zone. Okay, यहाँ पे आप देख सकते हैं western Dharwar craton, eastern Dharwar craton, ये जो डिवीजन हुआ है दोस्तों इसको हम क्या बोलते हैं, ये वाला, ये जो डिवीजन है Chitradurga shear zone. They the grey gneissic complex covering the entire craton, formerly known as peninsular gneissic. Okay, तो एंटायर क्राटन पेनिनसुलर निसिक आपको बहुत जगह पे देखने को मिल जाएगा। यही है दोस्तों बेसिक अंडरस्टैंडिंग, आप देख सकते हैं ये हमारा चित्रदुर्गा शियर जोन। ओके, ये ईस्टर्न धरवार क्राटन, ये दोस्तों वेस्टर्न धरवार क्राटन। ओके, और जो येलो वाला पार्ट है ये आप देख सकते हैं पेनिनसुलर निसिक कॉम्प्लेक्स, ये जो येलो वाला पार्ट है peninsular gneissic complex, Sargur area. Okay, और दोस्तों यहाँ पे ग्रानिटिक धरवार ग्रानाइट बहुत ही फेमस है दोस्तों, वो हैदराबाद तक आप देख सकते हैं। ओके, और ये दोस्तों हमारा क्लोज फेड ग्रानाइट, ये दोस्तों यंगर ग्रानाइट थोड़ा है, मैं बताऊंगा आपको, क्लोज फेड ग्रानाइट। ओके, और ये छोटा सा धरवार के साइड पे ही कुड़ापा हमारा बेसिन आप देख सकते हैं। ओके, ये प्रोटोजोइक वाला फॉर्मेशन है, ये धरवार हमारा ग्रानाइट है। और ये दोस्तों पांडियन मोबाइल बेल्ट आप देख सकते हैं, ये वाला है Pandian mobile belt, Pandian mobile belt. Okay, तो यही है दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये मैप को थोड़ा याद रख लीजिएगा कहाँ पे कौन सा स्थित है। Okay, Pandian mobile belt, Chitradurga shear zone, western Dharwar, eastern Dharwar, okay, Sargur area, then peninsula gneissic area, आप थोड़ा यहाँ पे देख सकते हैं। अगर हम धरवार सुपर ग्रुप को देखें दोस्तों लोअर पार्ट में आपको इंटरमीडिएट प्रेशर का मेटामॉर्फिज्म, पर ईस्टर्न धरवार में लो प्रेशर मेटामॉर्फिज्म। जैसे कि ओल्डर सीक्वेंस क्या था, Sargur group as narrow belt and enclaves abundant in the south. Older sequence जैसे कि वारंगल ग्रुप आपको ईस्टर्न धरवार पे मिल जाएगा, mostly as enclave in north part. ये दोस्तों साउथ पार्ट पे है, ये दोस्तों नॉर्दर्न पार्ट पे है। Basement is peninsular gneissic, okay, unconformity mark by less than 3000 million year. दोस्तों बेसमेंट क्या है, पेनिनसुलर निसिक है, बट यहाँ पे धरवार बाथोलिथ इंट्रूसिव जिसका की एज दोस्तों 2500 से 2700 मिलियन ईयर तक है। और वेस्टर्न धरवार में आपको मिल जाएगा schist belt, large volcanics, subordinate sediment आपको यहाँ पे दोस्तों देखने को मिलते हैं। लेकिन ईस्टर्न धरवार पे कुछ नारो ग्रीनस्टोन बेल्ट आपको दोस्तों मिल जाएँगे। ओके, इतना सा ही डिफरेंस है और कुछ नहीं है, ये थोड़ा याद रख लीजिएगा दोस्तों, ईस्टर्न एंड वेस्टर्न धरवार। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर stratigraphy सक्सेशन की बात किया जाए तो वेस्टर्न धरवार पे गरुर नीस दोस्तों आपको मिल जाएगा। ओके, सारगुर रॉक टाइप आपको मिल जाएगा दोस्तों 31 million year to 3300 million year तक। उसके ऊपर दोस्तों आपको पेनिनसुला निसिक कॉम्प्लेक्स मिल जाएगा। उसके ऊपर दोस्तों आपका धरवार स्टार्ट हो जाता है। धरवार में आपको वेस्टर्न पार्ट में बाबा बुदान ग्रुप और दोस्तों ईस्टर्न धरवार पे यशवंत नगर फॉर्मेशन। उसके ऊपर दोस्तों आपका चित्रदुर्ग ग्रुप, इस साइड दोस्तों कोलार ग्रुप जो कि गोल्ड के लिए बहुत ही फेमस एरिया है ये। ओके, इस सक्सेशन को थोड़ा याद कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको ग्रेनाइट मिलता है 2500 से लेके 2600 मिलियन ईयर तक, यंगर ग्रेनाइट जो कि चित्रदुर्ग चार्नकाइट सीरीज, ओके, आपको यहाँ पे थोड़ा बहुत मिल जाएगा। ये भी दोस्तों ईस्टर्न धरवार पे ही आपको यंगर ग्रेनाइट मिलेगा, जैसे कि आप क्लोजपेट, ओके, इक्विवेलेंट चार्नोकाइट का कुछ इक्विवेलेंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ये दोस्तों simplified stratigraphy of Archaean Dharwar craton, आप इसको थोड़ा याद कर लीजिएगा एग्जाम से पहले, ओके, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन इसी से आपको पूछ लेगा, इसी मतलब रॉक सक्सेशन से कौन सा यंगर है कौन सा ओल्डर है। ओके, जो वेस्टर्न धरवार है it occupied by vast area of peninsular India with two prominent super belt. एक होता है दोस्तों हमारा Baba Budan belt, Western Ghat, Shimoga and Chitradurga Gadag, it belonging to Dharwar super group. यही है दोस्तों दो belt, Baba Budan, Western Ghat and Shimoga super belt. This super belt spread an area approximately 300 kilometre long and 100 to 150 kilometre wide. ये जो बाबा बुदान एरिया है दोस्तों, इसका साइज आप देख सकते हैं 300 किलोमीटर लॉन्ग और दोस्तों 100 टू 150 किलोमीटर वाइड। और यहाँ पे जो सिस्टर्स रॉक है ये कितना एरिया ऑक्यूपाई किया हुआ है, three sorry thirty thousand square kilometre. Okay, और remaining fifty thousand square kilometre occupied by the basement of peninsular gneiss. Baba Budan जो सिस्ट बेल्ट है it's occupy about 2500 square kilometre area. A prominent but a thin horizon of quartz pebble conglomerate आपको वहां पे दोस्तों देखने को मिल जाएगा। This group, this Baba Budan group, this group is dominantly made up of metabasalt with interbedded cross stratified quartzite capped by a prominent banded iron formation. ये आप लिथोलॉजी के हिसाब से याद कर सकते हैं दोस्तों। The age is about 2700 to 2800 million year. Okay, ये दोस्तों पहले वाला था, स्वामीनाथन के द्वारा ये जो stratigraphy सक्सेशन बनाया गया था, लेकिन हमारा जो पहले आपको बता चुका वो वाला ही इंपॉर्टेंट है, उसको आप याद कर लीजिएगा। बट वही है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं सर बेसमेंट क्या है, सरगुर ग्रुप, सरगुर के ऊपर बाबा बुदान, उसके ऊपर दोस्तों चित्रदुर्ग ग्रुप, और देखिए टॉप में दोस्तों रानी बेन्नूर फॉर्मेशन जो ओल्ड क्लासिफिकेशन था, यहाँ पे आप देख सकते हैं younger granite, charnockite and Proterozoic mafic dyke आपको मिल जाएगा। सो दोस्तों जो सरगुर ग्रुप के ऊपर पेनिनसुला निसी कॉम्प्लेक्स आपको मिल जाएगा, और उसके नीचे दोस्तों गरुड़ निस जो कि आपको बताया गया था, गरुड़ निस, सरगुर एंड पेनिनसुला निसिक, उसके ऊपर दोस्तों आपको Baba Budan group and Chitradurga group मिल जाएगा। Okay, this classification is done by Swaminath and Ramakrishnan in 1981, but 86 में दोस्तों इसको फिर से चेंज करना पड़ा। ओके, एक बहुत ही सिंपलीफाइड वाला stratigraphy सक्सेशन दिया गया। ये दोस्तों वेस्टर्न धरवार का है। ओके, चित्रदुर्ग और गड़ग बेल्ट जो है, this belt is commonly known as Chitradurga schist belt. It cover an area about 400 kilometre long and 5 kilometre width in the north of bulges of about 25 kilometer. This Chitradurga and Gadag super belt signifies of gold and K rich granitoid. यहाँ पे जो लिथोलॉजी है दोस्तों क्या क्या मिलने वाला है, फिलाइट, लाइमस्टोन, मैंगनीज एंड आपको यहाँ पे मिलेगा बैंडेड आयरन फॉर्मेशन। ओके, उसके बाद हम ईस्टर्न धरवार को देखेंगे। ईस्टर्न धरवार कोलार ग्रुप को स्टडी करना पड़ेगा दोस्तों। ओके, बाबा बुदान ग्रुप जो कि यशवंत नगर फॉर्मेशन, तो ईस्टर्न धरोहर में क्या है, older gneiss, it is age about 3000 million year. Greenstone belt are seen in Kolar and Ramgiri, that is putative basement. एक होता है हमारा Warangal group, it is signified difference is that this group occur to the east of Dharwar greenstone belt, whereas eastern margin of this individual greenstone belt do not have QCP and therefore this group enclave may be older. दोस्तों इतना सही आपको याद रखना पड़ेगा ईस्टर्न धरोहर में Baba Budan group and Chitradurga group. ये जो ईस्टर्न धरोहर है आप देख सकते हैं, पहले नीचे जो है दोस्तों बेसमेंट आपको अच्छे से देखने को नहीं मिलेगा, उसके ऊपर दोस्तों आपका Baba Budan formation, Kolar goldfield formation दोस्तों यहाँ पे कोलार एरिया पे बहुत अच्छा है। यहाँ पे वो दोस्तों आप देख सकते हैं ये वाला बाबा बुदान के ऊपर चित्रदुर्ग दोस्तों, ईस्टर्न में ये चित्रदुर्ग का जो फॉर्मेशन है यही है दोस्तों, वेस्टर्न में सॉरी ईस्टर्न में चित्रदुर्ग दोस्तों यही है, गोल्ड फील्ड एरिया, चैंपियन नीस, यहाँ पे भी दोस्तों गोल्ड मिलता है दोस्तों। यही है conclusion. Dharwar super group is expose both western Dharwar craton and eastern Dharwar craton. This age is about 2600 to 2800 million year. In western Dharwar supergroup is divided into Chitradurga and Baba Budan group. In eastern Dharwar supergroup divided into Kolar and Yashwant Nagar formation और बाबा बुदान एरिया। ओके, तो यही है दोस्तों, आपको ये टेबल को याद रखना पड़ेगा ईस्टर्न धरोहर का और वेस्टर्न धरोहर का। ओके, गरुड़ नीस बेसमेंट, ये दोस्तों पुटेटिव बेसमेंट, ये आप सरगुर ग्रुप, इस तरफ दोस्तों आपका वारंगल, सालेम, ओके, तो पेनिनसुला निसी कॉम्प्लेक्स, उसके ऊपर बाबा बुदान, चित्रदुर्गा। ओके, तो क्वेश्चन यहाँ पे दोस्तों ओल्डर यंगर करके जनरली वो पूछेगा आपको। ओके, तो आज के लिए इतना ही, thank you.